MM Academy App को आपने डाउनलोड किया या नहीं? क्योंकि मेरे द्वारा जो कोर्सेस लाए जा रहे हैं, यहाँ पर तो आप डेमो लेक्चर देख रहे हो, लेकिन आपको जो असली लेक्चर्स है, जो असली माल है, वो आपको MM Academy App पर देखने को मिलेगा। मतलब मॉडर्न हिस्ट्री कंप्लीटली अवेलेबल है भाई साहब, जो इंडियन पॉलिटी है कंप्लीटली अवेलेबल है, एंशिएंट हिस्ट्री कंप्लीटली अवेलेबल है, जो एथिक्स है कंप्लीटली अवेलेबल है। तो इस तरीके के आपको जो लेक्चर्स है, आपको जो कोर्सेस है, वो आपको MM Academy App पर देखने को मिलेंगे और आप यहाँ पर हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट एंजॉय कर सकते हो। और ये जो हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट है ना, किसी को बताना मत, लोएस्ट प्राइजेस पर है। इतने कम प्राइजेस है, इतने कम प्राइजेस है, क्योंकि हमारी टैग लाइन ही है कि हर गांव से सितारे निकलेंगे और हर गांव से हम सितारे निकाल कर रहेंगे। इसलिए इतने कम प्राइजेस में कि जो एजुकेशन है, क्वालिटी एजुकेशन है, ये हर गांव तक जाए, हर इंसान तक पहुंचे और पैसों के वजह से जो एजुकेशन है उसको ना छोड़े, अपने जो ड्रीम्स है उसको ना मारे। इसीलिए हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट को एंजॉय कीजिए आपके मोबाइल फोन में, जहां पर आपको सभी G S 1, 2, 3, 4, आप यूपीएससी बोलिए, स्टेट पीएससी बोलिए, किसी भी एग्जाम की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको ये जो प्रिपरेशन है इसमें 4 चांद, आप 10 चांद, 15 चांद, 20, 100 चांद सभी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो इसलिए फटाफट डाउनलोड कीजिए MM Academy App और वीडियोस को एंजॉय कीजिए।
जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस सीरीज में जिसमें हम the Hindu Indian Express का एडिटोरियल एनालिसिस देखते हैं। तो आज हम 16 जनवरी के जो एनालिसिस है उस पर नज़र डालेंगे, एडिटोरियल्स पर नज़र डालेंगे। तो इस वीडियो को आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं मैं Mayur Mogre. चलिए शुरू करते हैं। आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो। आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप मैसेज कर सकते हो। पीडीएफ और वीडियो अपडेट्स के लिए आप मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हो। लिंक सभी की डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। आइए यहाँ पर एक्सप्लेन सेक्शन पर आते हैं। एक्सप्लेन सेक्शन पर आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है जल्लीकट्टू के बारे में। तो सबसे पहले जल्लीकट्टू क्या है, क्या पॉलिटिक्स चल रही है, क्या उसका लीगल स्टेटस है, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो इस पर हम नज़र डालेंगे, क्योंकि अभी हाल ही में अगर आप देखोगे तो जो राहुल गांधी है वो ये जल्लीकट्टू देखने के लिए गए थे, इसीलिए यहाँ पर कंट्रोवर्सी जो है वो देखने को मिल रही है। तो इस पर हम नज़र डालेंगे। उसी के साथ साथ यहाँ पर हौबारा जो है ये, अ, इसकी पोचिंग जो है वो की जाती है, हंटिंग जो है वो की जाती है। तो इससे रिलेटेड ये भी काफ़ी न्यूज़ में है, तो इस पर भी हम नज़र डालेंगे, है ना। यूएई रॉयल्स जो है वो यहाँ पर इनवाइट क्यों किए जाते हैं, क्यों पाकिस्तान इनवाइट करता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर इस आर्टिकल के थ्रू हम जानने की कोशिश करेंगे। ये अगर हम देखते हैं तो ये हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर हम बात करते हैं depression could reduce the vaccine efficacy, जैसे कल के ही लेक्चर में हमने देखा था, इफिकेसी का मतलब क्या होता है, मतलब अगर आपने वैक्सीन ली है, अगर आपको वैक्सीन टोची गई है, तो फिर टोचने के बाद आपको कितना उस वैक्सीन का असर हो रहा है।
मतलब कि अगर 50% ही आपको असर हो पा रहा है तो मतलब क्या है कि अगर कोरोना वायरस ने आपको और डस लिया तो फिर आपको कोरोना वायरस 50% चांसेस है कि होगा, है ना, वैक्सीन लेने के बावजूद। तो मतलब उसकी इफिकेसी जो है वो 50% हो गई। तो इस तरीके से हमें उसकी इफिकेसी देखने को मिलती है। तो अगर डिप्रेशन का आप शिकार हो तो इफिकेसी जो है वो रिड्यूस हो जाती है, मतलब चांसेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो अब यहाँ पर डिप्रेशन क्या है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। बाकी एग्जाम पर्सपेक्टिव से कुछ मज़ेदार नहीं है। एडिटोरियल आइडियाज पेज अगर हम देखते हैं, यहाँ पर वैक्सीन प्लस न्यूट्रिशन के बारे में बात की गई है। अगेन यहाँ पर जो है डिप्रेशन को आप प्रॉपर न्यूट्रिशन अगर यहाँ पर रख दो, ठीक है, प्रॉपर न्यूट्रिशन, तो प्रॉपर न्यूट्रिशन अगर ना रहे तो यहाँ पर इफिकेसी रिड्यूस हो जाती है। यही चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिलती है, लेकिन इसमें अलग-अलग चीज़ें भी है, उस पर हम यहाँ पर नज़र डालेंगे। उसी के साथ साथ ये वाला आर्टिकल अगर हम देखते हैं तो हर्ड इम्यूनिटी के बारे में बात कर रहा है, तो इसमें हम हर्ड इम्यूनिटी के बारे में देखेंगे। ये वाला आर्टिकल जो है एक्सेस डिनाइड, अब देखिए बेसिकली है क्या, तो ये जो पूरी कंट्रोवर्सी जो है ना, कंट्रोवर आपको याद है कुछ दिनों पहले, मतलब कुछ महीनों पहले कंट्रोवर्सी जो है वो हमें देखने को मिली थी कि जो भी कॉलेजेस में या फिर कहीं पर भी जो किताबें हैं जब वो दी जाती है तो किताबें तो बहुत महँगी आती है, है ना, थाउजेंड्स ऑफ रुपीज़ की आती है। तो क्या होता है कि यहाँ पर जो, अ, जेरोक्स वाले होते हैं वो क्या करते हैं, सीधा यहाँ पर जेरोक्स जो है वो उसकी बनाते हैं और जेरोक्स बांटना शुरू कर देते हैं। फिर उसके बाद जेरोक्स वाले पर केस हुआ था, ये केस जो है वो कोर्ट में गया था। इस तरीके की चीज़ें, पब्लिकेशन जो है प्राइवेसी उसके ऊपर यहाँ पर कॉपीराइट के ऊपर जो प्रॉब्लम्स है वो चल रहे थे। उसी तरीके से यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है कि जो रिसर्च पेपर ये सारी चीज़ें होती है, इसकी एक खुली वेबसाइट, मतलब जहाँ पर आपको रिसर्च पेपर जो है वो आप डाउनलोड कर सकते हो, ये सारी चीज़ें कर सकते हो। तो अब फॉरेन कंट्री से ऐसा बोला जा रहा है कि उस वेबसाइट को इंडिया को बोला जा रहा है वो बंद करो, लेकिन यहाँ के कुछ लोग जो है वो बोल रहे हैं नहीं बंद नहीं होना चाहिए, है ना। ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब ये पूरा मसला जो है फाइनल जब रिजल्ट आएगा तो उस मसले पे बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर साथ ही साथ जो एजुकेशन सिस्टम है उस पर भी बात की जा रही है कि हमारे एजुकेशन सिस्टम जो है वो कैसी है, एजुकेशन सिस्टम जो है उसमें बदलाव लाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब देखिए जब हमारे एजुकेशन सिस्टम की बात करते हैं ना, तो आपको ये सारी जो पॉइंट्स है, ये सारे पॉइंट्स में से एक आधा पॉइंट अगर आपको समझ में आया तो आ जाए, समझ में आया मतलब अच्छा लगे तो अच्छा लगे, नहीं तो फिर कोई मतलब नहीं रहता है। एक साथ ही आपको एजुकेशन सिस्टम के बारे में एक आंसर जो है वो तैयार करके अगर आप रखते हो तो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, ढांचा बना के रख दो, जिससे कि जैसे इस बार क्या हुआ था 2020 में आपको नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है उसके बारे में क्वेश्चन आ गया था, है ना। अब नेशनल एजुकेशन पॉलिसी हमने अच्छे तरीके से डिस्कस की हुई थी, तो ये नई चीज़ है। लेकिन इन जनरल अगर आपको एजुकेशन सिस्टम के बारे में कोई क्वेश्चन आ जाए तो इन जनरल आपके पास कुछ पॉइंट जो है वो तैयार रहने चाहिए। मतलब इंट्रोडक्शन में आप एजुकेशन सिस्टम के बारे में क्या लिखोगे, फिर बॉडी में मेन जो चीज़ बोली गई है, अगर इसको नेगेटिवली बोला गया है कि हमारे एजुकेशन सिस्टम में रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है या हमारे एजुकेशन सिस्टम में ये प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, तो वो आप बॉडी में लिखोगे। कंक्लूजन भी आपका फिक्स रहेगा जो आपने ऑलरेडी किया हुआ है, है ना, कि एजुकेशन सिस्टम में हमारा वे फॉरवर्ड क्या-क्या हो सकता है, कौन-कौन सी चीज़ें हम यहाँ पर ला सकते हैं। इस तरीके से अगर आप बनाकर रखोगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और इसके लिए कई सारे वेबसाइट्स हैं जो आपको देते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें तो यहाँ पर आप विजन आईएएस जो है उसकी एजुकेशन का देख सकते हो। यहाँ पर प्राइमरी एजुकेशन इन इंडिया है ना, यहाँ पर प्राइमरी एजुकेशन, प्री नर्सरी, फिर उसके बाद यूकेजी, फिर उसके बाद लोअर प्राइमरी, फिर उसके बाद अपर प्राइमरी। तो पूरा यहाँ पर किस तरीके से है, including right to education, eighty six amendment act 2002 जो है उसके तहत आर्टिकल 21 जो है, 21 ए यहाँ पर इंसर्ट किया गया है ना। तो मतलब क्या होता है कि आपको सारी ही चीज़ें यहाँ पर नजर आती है। मेन प्रोविजन अगर आप एक्ट के देखोगे तो सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के जो बच्चे हैं उनको फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन जो है उसका अधिकार यहाँ पर दिया जा रहा है, मतलब कोई भी फीस जो है वो यहाँ पर नहीं दी जाएगी। इस तरीके की चीज़ें हमें देखने को मिल रही है, है ना। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है, लेकिन इसमें ये भी आप चीज़ ऐड कर सकते हो कि जो पहले हैं, छः से पहले के जो बच्चे हैं उनको भी यहाँ पर फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन जो है वो देना ज़रूरी है। और वहाँ पर जो चौदह साल तक है वो अठारह साल तक अगर हम बढ़ा देते हैं तो क्या होगा, और ज़्यादा बेटरमेंट हो जाएगी, है ना। तो ये यहाँ पर आप देखोगे status of primary education in India, enrolment कितना हो रहा है, एक्सेस टू एजुकेशन कितना हो रहा है, है ना। तो इस तरीके से क्या होता है, कोई भी, ये तो मैंने आपको एग्जांपल दिया है, लेकिन कोई भी अगर आप पकड़ लोगे, जैसे यहाँ पर एसआर रिपोर्ट जो है उसके बारे में आप यहाँ पर लिख सकते हो, दोनों का कंपेरिजन भी दिया हुआ है, एसआर सर्वे और नास सर्वे, है ना। ये हाउस होल्ड में कंडक्ट करवाया जाता है और इसके बारे में अगर हम देखते हैं तो स्कूल्स में कंडक्ट करवाया जाता है। एसआर जो है यहाँ पर एनालिसिस बेसिक कॉम्पिटेंस जो है रीडिंग में, है ना, कॉम्पिटेंस जो होती है in reading and mathematics across rural India, ये यहाँ पर देखा जाता है। इसमें अगर आप देखोगे तो ग्रेड स्पेसिफिक ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। यहाँ पर क्वालिटी लर्निंग मेजर की जाती है रीडिंग से, राइटिंग से। यहाँ पर जो डिस्पैरिटी चल रही है अक्रॉस द स्टेट्स उसके बारे में देखा जाता है। तो इस तरीके से क्या है कि आप कोई भी एक चीज़ पकड़ लोगे ना, कोई भी एक अगर आप, अ, मतलब कोई भी एक वेबसाइट पकड़ लोगे, कोई भी आप, अ, एक आधा, अ, हम बोल सकते हैं कि इंस्टीट्यूशन का पीडीएफ पकड़ लोगे, तो उसमें आपको ये जो चीज़ है वो देखने को मिलेगी। तो उससे आप आपका जो आंसर है आपको किस तरीके से चाहिए वो आप आपके नोट्स में तैयार करके रख लो कि आपको कौन-कौन सी चीज़ लिखनी है। जैसे इंट्रोडक्शन में अगर आपको आ जाता है, कोई भी एजुकेशन सिस्टम के बारे में आता है तो इंट्रोडक्शन में आप वही चीज़ लिखोगे, फिर बॉडी है उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस करके लिखोगे, है ना। इसमें क्योंकि आपको पूरी इतना, इतना ज़्यादा अगर आप लिखोगे तो पूरा तीन घंटा आपको सिर्फ एजुकेशन के बारे में ही चला जाएगा, है ना। तो हमें क्या करना है, हमें एग्जाम क्लियर करनी है, हमें स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा, हमें हार्ड वर्क नहीं करना है कि सारी चीज़ों के बारे में आप रट्टा मारते बैठ रहे हो, कोई मतलब नहीं है। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो, जो कैची लाइन्स होती है उसको पकड़ लो और उसके बलबूते पर यहाँ पर लिखना जो है वो शुरू कर दो, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर होती है। जैसे कि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो, अ, नीचे आपको जो, अ, कमिटीज़ है उसके बारे में भी देखने को मिलता है, अपॉर्चुनिटी एंड सजेशन, है ना। यहाँ पर आप देख सकते हो ये कंक्लूजन जो है उसमें अपॉर्चुनिटी एंड सजेशन ये अगर आपने लिख लिया तो हो गया। गवर्नमेंट ने बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं, फिर भी यहाँ पर एजुकेशन सिस्टम जो है वो इतनी ज़्यादा बढ़ नहीं पा रही है, या फिर गवर्नमेंट स्कूल जो है वो इतने ज़्यादा बढ़ नहीं पा रहे हैं। ऐसा क्वेश्चन आता है तो गवर्नमेंट ने कौन कौन से इनिशिएटिव्स लिए हैं एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए, वो आप लिख सकते हो। तो इस तरीके से चीज़ें जो है वो आपको ध्यान में रखनी है, वो आपको समझनी है। नहीं तो आप देख सकते हो यहाँ पर पूरा भरमार है एजुकेशन का। यहाँ पर ये वाला आप देखोगे तो इसमें भी पूरे के पूरे आपको एजुकेशन के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो दी हुई है, तो वो भी आप यहाँ से ले सकते हो। तो मतलब क्या है, इन शॉर्ट अगर बोला जाए तो बाईजूस का दिया हुआ है, दृष्टि आई ए एस जो है उसका दिया हुआ है, हायर एजुकेशन इन इंडिया, तो हायर एजुकेशन के बारे में यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन जो है वो मिल जाती है, है ना। तो यहाँ पर इश्यूज कौन-कौन से चल रहे हैं, तो एनरोलमेंट का इशू चल रहा है, इक्विटी का इशू चल रहा है, हायर सेक्टर एजुकेशन के बारे में बात की जा रही है, क्वालिटी का चल रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर का चल रहा है, फैकल्टी का चल रहा है, ये हो गई प्रॉब्लम्स, है ना। उसी के साथ यहाँ पर रिसेंट इनिशिएटिव, जैसा मैंने आपको क्वेश्चन बोला था कि, अ, गवर्नमेंट की तरफ से बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं मगर फिर भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, तो यहाँ पर इनिशिएटिव्स आप गवर्नमेंट के लिख सकते हो, जो जो गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव लिए है सारे इनिशिएटिव आप लिख सकते हो। उसी के साथ साथ यहाँ पर हो गया, ये हो गया यहाँ पर, अ, जो आपको, अ, इश्यूज लग रहे हैं हायर एजुकेशन से related, and in the end आपको क्या करना चाहिए, सजेशन अगर आपको देना है तो यहाँ पर आपको सजेशन आपको दिए हुए हैं, रेगुलेटरी एंड गवर्नेंस रिफॉर्म, है ना, creating world class universities, increasing focus on vocational. तो इस तरीके से क्या होता है कि आपको प्रॉपर आंसर जो है वो बनाने पड़ते हैं। अब ये सारी जो चीज़ें हैं ये हम हमारे आंसर राइटिंग का जो कोर्स चल रहा है MM Academy App पर उसमें देखेंगी, है ना। तो सारे पर्सपेक्टिव में हम नज़र डालने वाले हैं, एजुकेशन में हम नज़र, क्योंकि क्या होता है कुछ चीज़ें कॉमन होती है, एजुकेशन बोलिए, एग्रीकल्चर बोलिए, हमारी इकोनॉमी जो है बेसिक इकोनॉमी जो होती है जीडीपी से रिलेटेड वो बोलिए, है ना। तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो कंटिन्यूअसली आपको देखने को मिलते हैं, जो न्यूज़ में रहते हैं उस पर क्वेश्चंस आपको आ जाते हैं। जैसे इस बार एग्रीकल्चर पर पूछा ही गया ना, एग्रीकल्चर लॉ के बारे में पूछा ही गया ना, तो इसलिए क्या होता है कि आपको ये पूरे पर्टिकुलर एक ढांचे बनाने पड़ते हैं। ढांचे हम हमारे, अ, जो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस है उसमें करने वाले हैं, आंसर राइटिंग कोर्स में करने वाले हैं। नेक्स्ट अगर, अगर फिर से हम यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर आप देखोगे रिव्यू दी परेड। अब यहाँ पर जो परेड होने वाली है उस पर यहाँ पर उसको ना किया जाए ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है, क्योंकि क्या है कोविड का जो किस्सा है वो चल रहा है, तो इसके, इसके नाते ये बोलने के बाद में मतलब कोई मतलब ही नहीं है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अगेन बजट, जहाँ आपको बजट दिख रहा है, ठीक है, फर्स्ट फेब से पहले जहाँ पर आपको बजट दिख रहा है सीधा उसको ऐसा नजर, नज़रअंदाज करो, ऐसा ही इग्नोर करो, ऐसा उसको एटीट्यूड दिखाओ कि उसको लगे कि साला मेरा अस्तित्व है कि नहीं, ठीक है। तो ये आप ध्यान में रखना, कभी ये इस पर टारगेट मत करना। नेक्स्ट अगर हम The Hindu देखते हैं तो उसमें हमें यहाँ पर public notice under special marriage act देखने को मिल रहा है। यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप जो सेकंड टाइम इम्पीच हुए हैं वो देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर The Indian Express जो है वो ये दो आर्टिकल देखकर उसका जो, अ, ये बकबचन है वो इस तरीके का नजर आ रहा है कि हमने पहले ही कवर कर लिया, तुम्हारा पेपर स्लो है क्या? तो मतलब बेसिकली बोलने का मतलब ये है कि कोई भी पेपर हो, दोनों ही पेपर जो है कभी-कभार इसमें पहले आ जाता है, The Indian Express में बाद में आता है, लेकिन कवर जो है वो दोनों ही न्यूज़पेपर करते ही है, ठीक है। तो ये चीज़ हमें देखने को मिलती है। बाकी अगर हम यहाँ पर ये वाला आर्टिकल देखते हैं तो इसका शॉर्ट जो हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है वो हम निकालने की कोशिश करेंगे। आइए यहाँ पर हम बात करते हैं वैक्सीन प्लस के बारे में। अब वैक्सीन प्लस ये हमारे जीएस पेपर 3 के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या होता है, वैक्सीन देने की वजह से आपके अंदर एक इम्यूनिटी आ जाती है, आपके अंदर एक ताकत आ जाती है, जिससे कि अगर वायरस आपको इन्फेक्ट करने की कोशिश करे तो आप इन्फेक्ट नहीं होंगे, आपको कोई फर्क जो है वो नहीं पड़ेगा, है ना। ये वैक्सीन जो है उसका फायदा होता है।
अब वैक्सीन जो है वो यहाँ पर एंटीजेनिक स्टिमुलस बॉडी को प्रोवाइड करता है कि बॉडी रिएक्ट कैसे करेगी, है ना। लेकिन यहाँ पर जब आप वैक्सीन ले रहे हो तो उसके पीछे बहुत सारी चीज़ें चलती है। हमारा शरीर कैसा है, अगर समझ लो कि आपका शरीर बहुत ही ज़्यादा वीक है, बहुत ही ज़्यादा वीक है, ठीक है, आप में खून की कमी है, आप में बिल्कुल भी एनर्जी नहीं है, अगर आपको हाई डोज दे दिया जाए तो आप तो मर जाओगे, एंटीबॉडी के भी, मतलब एंटीबायोटिक्स के भी, है ना। तो प्रॉब्लम जो है वो जो वैक्सीन है उसका तो होता ही है, जो दवाएं हैं उसका तो होता ही है, लेकिन उसी के साथ आपका शरीर वो लेने के लिए कैपेबल है या नहीं, वो भी यहाँ पर मैटर करता है। तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, न्यूट्रिशनल स्टेटस जो है वो आपका किस तरीके का है, न्यूट्रिशन जो है ये आप कितना ले रहे हो, कितना खा रहे हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले करता है। अब अगर आप देखोगे तो डाइट जो है deficient in vital nutrients needed for robust immune response, मतलब जो वैक्सीन लेने के बाद हमारे अंदर इम्यूनिटी आ रही है, वैक्सीन लेने के बाद जो हमारे अंदर एक इम्यून रिस्पॉन्स आ रहा है, उसको टैकल करने के लिए क्या न्यूट्रिएंट्स हमारे शरीर में है या नहीं है, है ना। नहीं तो क्या होगा, जो हम यहाँ पर ले रहे हैं, जो हम यहाँ पर वैक्सीन ले रहे हैं, वो अलग ही तरीके के रिएक्शन जो हमारे शरीर में करना शुरू कर देगी, जिससे क्या होगा, हमारी जो इम्यूनिटी है वो यहाँ पर टूटना शुरू हो जाएगी, इम्यूनिटी बिल्डअप ही नहीं होगी, और हम बोलेंगे वैक्सीन लेने के बावजूद हमारा शरीर जो है उसमें यहाँ पर कोरोना वायरस ने इन्फेक्ट कर दिया यार, ये तो गलत बात है, हमको तो यहाँ पर डुप्लीकेट वाली देती है, है ना, ऐसा हो जाएगा। अब देखिए बेसिकली अगर हम डाइट देखते हैं, न्यूट्रिशन मतलब क्या है, आपकी डाइट, आपकी डाइट किस तरीके की है। डाइट अगर आप देखोगे तो उसमें अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड अगर आपका ज़्यादा मात्रा में है तो अफेक्ट तो वो करेगा ही। अब यहाँ पर स्टडीज जो है इम्यून रिस्पॉन्स पर सेवरल वैक्सीन्स के, वो पोलियो बोलिए, कोलेरा बोलिए, है ना, रोटा वायरस बोलिए, देखे गए हैं, और उसमें पाया गया है कि जो की न्यूट्रिएंट्स है उसकी अगर डिफिशियंसी होती है, की न्यूट्रिएंट्स की अगर डिफिशियंसी होती है हमारे शरीर में, तो जो इम्यून रिस्पॉन्स है उस पर यह एडवर्सली अफेक्ट करता है, वो प्रॉपर इम्यून सिस्टम काम ही नहीं कर पाती है। अब डाइटरी प्रोटीन डिफिशियंसी जो है ये ऑब्वियस कल्प्रिट है, एज एंटीबॉडीज जो है ये भी प्रोटीन होते हैं, तो मतलब अगर उसकी डिफिशियंसी है तो फिर तो भाई साहब छोड़ ही दो, फिर भूल ही जाओ आपको जो इम्यूनिटी मिलनी है। जिंक बोलिए, है ना, सेलेनियम बोलिए, इंपॉर्टेंट मिनरल्स है जो यहाँ पर वैक्सीन की इफिकेसी जो है वो यहाँ पर बताते हैं, उसको बढ़ाते हैं, एनहांस करना बहुत ज़रूरी होता है। तो मतलब बेसिकली इन शॉर्ट क्या है कि आपको जो प्रॉपर डाइट है वो रखना बहुत ज़रूरी है। What is needed, reconsideration of policies जो यहाँ पर एग्रीकल्चरल प्रायोरिटीज़ को इन्फ्लुएंस कर रही है कि हमने कैसे खाना उगाना है, कौन से तरीके से खाना उगाना है, ये यहाँ पर हमें बहुत ज़रूरी है इसको पॉलिसी को रिकंसिडर करना।
हम यहाँ पर अगर सिर्फ वीट और राइस पर ही फोकस करते रहेंगे तो फिर तो हो गया हमारा न्यूट्रिशन, है ना। यहाँ पर लोग जो है उनको हेल्दी डाइट जो है वो कंज्यूम कराना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि नेचुरल इम्यूनिटी उनके अंदर इतनी अच्छी आ जाए कि यार कोई फ़र्क ही ना पड़े। वो जो माइक्रोबियल इन्फेक्शंस होते हैं उससे तो आराम से फाइट कर ले, अंदर ही खुद ही खुद में इतनी क्षमता आ चुकी है। प्रेजेंटली हम यहाँ पर सीरियल जो है वो ऑफर कर रहे हैं स्ट्रिप्ड ऑफ फाइबर और अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड, बिना कोई एडिक्वेट या affordable supply of pulses, millets, fruits, vegetables इनके। मतलब क्या हो रहा है कि सिर्फ कचरा जो है पेट में भरा जा रहा है, कचरा पेट में जा रहा है तो कचरा ही बाहर निकलेगा, है ना। और उसके लिए अगर कचरा ही आपके पेट में है तो फिर तो कोई भी वायरस कचरे में सबसे ज़्यादा जो बीमारियां हैं वो पनपती है। अब आपके पेट को ही अगर आप कचरा बना लोगे तो फिर बीमारियां तो होनी ही है, है ना। इवन अगर आप देखोगे तो एक जो है जो यहाँ पर बहुत अच्छी इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं, जो यहाँ पर प्रोटीन प्रोवाइड करता है, उसको भी यहाँ पर मिड डे मील जो है उसे रिमूव कर दिया गया, है ना। कुछ स्टेट्स में, कुछ राज, कुछ राज्य में जो क्या हो रहा है एडवर्स इफेक्ट जो है वो बच्चों पर कर रहा है। अब यहाँ पर क्लाइमेट चेंज अगर आप देखोगे तो उसका इम्पैक्ट जो है वो बहुत बुरी तरीके से पड़ रहा है, और इसका जो इम्पैक्ट है, जो हमारी फूड सिस्टम रहने वाली है, जो हमारा न्यूट्रिशन रहने वाला है कंट्री का, उसको एग्जामिन करने में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले, मतलब स्टडी जो है कोलंबिया यूनिवर्सिटी से वो यहाँ पर की गई। उसने यहाँ पर बोला कि क्लाइमेट चेंज है उसका इंपैक्ट बहुत बुरी तरीके से पड़ने वाला है, जो न्यूट्रिएंट क्वालिटी है स्टेपल्स की वो यहाँ पर डिक्रीज हो जाएगी, ऐसा यहाँ पर देखने को मिला है। मतलब प्रोजेक्ट किया गया है कि ग्लोबल वार्मिंग जो है result in 49.6 million new zinc deficient person, 38.2 million new protein deficient person, है ना। तो ये, ये जो चीज़ है ये आप कोड भी कर सकते हो आपके आंसर में, जिससे क्या होगा आपका आंसर जो है और ज़्यादा निखर कर आएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो बेसिकली आपको समझ में आ गया कि क्या बोला जा रहा है कि हम यहाँ पर इम्यूनिटी इंक्रीज करने की कोशिश कर रहे हैं वैक्सीन के थ्रू, लेकिन वैक्सीन लेने के लिए लोगों का शरीर जो है वो काबिल है या नहीं वो भी तो इंपॉर्टेंट है। उसके लिए हमें डाइट जो है उस पर भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। मतलब बेसिकली अगर देखा जाए गरीब लोग जो है वो न्यूट्रिएंट फूड नहीं खा सकते हैं, क्यों? क्योंकि उनका पैसा कम है। और जो अमीर लोग हैं, बहुत अमीर लोग हैं, वो न्यूट्रिएंट डाइट नहीं खाते हैं क्योंकि उनके पास इतना पैसा है कि वो उनको चस्का लग गया है दूसरे बर्गर वर्गर का, है ना। तो मतलब यहाँ सिर्फ गम-, गरीब नहीं है, अमीर लोग जो है उनका भी काफ़ी प्रॉब्लम चल रहा है। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करेंगे जलीकट्टू के बारे में, प्राइड एंड पॉलिटिक्स। अब ये भी हमारे जीएस पेपर 3 के लिए बोलिए या जीएस पेपर 2 के लिए बोलिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए क्या हो रहा है, असेंबली पोल जो है वो तमिलनाडु में देखने को मिल रहे हैं। तो अब यहाँ पर क्या है, जब असेंबली पोल्स होते हैं तो जो, अ, पॉलिटिशियंस हैं उनका आना जाना, आवागावी, उठान बैठन सब हमें देखने को मिलते रहती है। और उसी से रिलेटेड अभी अगर आप देखोगे बीजेपी बोलिए या जो कांग्रेस के लीडर राहुल गांधी बोलिए, वो भी मदुराई में देखने को मिले, जलीकट्टू इवेंट जो है वो यहाँ पर विटनेस किया, उन्होंने एंजॉय किया और उन्होंने कहा कि यहाँ पर, अ, दोनों जो है वो दोनों सेफ रहते हैं, दोनों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो फिर, अ, राहुल गांधी साहब को कर दे क्या लड़ाई क्या? <laughs> ऑन लाइटर नोट, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखोगे बुल टैमिंग जो है स्पोर्ट ये पॉपुलर है मदुराई में।
ठीक है, तो इसमें काफ़ी ये फेमस है, नोन एज जलीकट्टू बेल्ट। अब जलीकट्टू जो है सेलिब्रेट किया जाता है सेकेंड वीक ऑफ जनवरी, तमिल में हार्वेस्ट फेस्टिवल होता है पोंगल। ठीक है, अब यहाँ पर ट्रेडिशन जो है दो साल एंड ओल्ड, यहाँ पर हमें ट्रेडिशन देखने को मिलता है। ऐसा नहीं है कि अभी अभी ट्रेडिशन शुरू हुआ है और अभी ये हो रहा है, ये काफ़ी पुराना ट्रेडिशन रहा है। जलीकट्टू जो है ये कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट है और ये जो बुल ओनर है उनको ऑनर देता है। ठीक है, जो मतलब यहाँ पर बुल जो है उनको रखते हैं मीटिंग करने के लिए। काफ़ी वायलेंट स्पोर्ट है। इसमें बेसिकली अगर आप देखोगे तो जो कंटेस्टेंट होते हैं यहाँ पर इसको, मतलब जो बुल होता है, है ना, उनको यहाँ पर क्या करते हैं, उनको टेम करने की कोशिश करते हैं और अगर वो कर लेते हैं तो वो जीत जाएंगे, अगर नहीं कर पाते हैं तो पैसा जो है वो किसको मिलेगा, ओनर को मिलेगा। तो मतलब बेसिकली अगर आप देखोगे तो मेल जो यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं, तो मेल को यहाँ पर रखना मेटिंग के लिए बहुत ज़रूरी है, है ना। अब उनके कोई इंसान तो इतना स्वार्थी है कि गाय भी जब तक उसको लगता है कि वो उसके काम आ रही है, बैल भी जब तक उसको लगता है उसके काम आ रही है तब तक रखते हैं, बाद में फिर अगर काम नहीं आ रही है, दूध देना बंद कर दी या फिर वो खेत में, अ, हल चलाने के लिए काम नहीं आ रहा है तो कहीं ना कहीं स्लॉटरिंग हाउस में बेच देते हैं, इतने में मतलब ही देखने को मिलते हैं। तो ऐसे सिनारियो में यहाँ पर ये जो मेल है, ये मेल का कोई काम ही नहीं है तो फिर क्यों रखा जाएगा? ये मतलब मैं इंसान की बात नहीं कर रहा हूँ, बुल की बात कर रहा हूँ। जब ज़रूरत ही नहीं है तो क्यों रखेंगे? तो यहाँ पर बेसिकली ये एक जो, अ, ये जो इवेंट है, है ना, ये जो एक स्पोर्ट है, ये जो एक ट्रेडिशन है, ये इनको प्रिजर्व करने के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट भूमिका जो है वो निभाता है। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे कंगेंगम, है ना, पल्लीकुलम, उसी के साथ उम्बालचेरी, बेरुगुर, मलई मडु, ये सब हमें यहाँ पर among the popular native cattle breed जो है ये देखने को मिलती है, जो जलीकट्टू के लिए इस्तेमाल होती है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अ, जो आपको मतलब आपने लास्ट ईयर भी, मैं उम्मीद करता हूँ कि लास्ट ईयर से जलीकट्टू काफ़ी न्यूज़ में था तो आपने इसके बारे में तैयारी की होगी। इंडिया में अगर हम देखते हैं लीगल बैटल जो है वो एनिमल राइट्स इशू चलता रहता है, है ना, कहीं भी अगर कुछ भी हमें देखने को मिलता है, जैसे कि अगर हम सर्कस भी देखें वहाँ पर भी जो जानवर है उनके साथ, अ, दुर्व्यवहार होता है, तो उसके लिए भी जो नोटिफिकेशन इशू किया गया था ministry of environment ministry 1991 banned training and exhibition of bear, monkeys, है ना, टाइगर्स, पैंथर्स, डॉग्स, ये सब। उसी के साथ साथ 1998 अगर हम देखते हैं डॉग्स को एक्सक्लूड कर दिया गया था नोटिफिकेशन में से। जलीकट्टू जो है फर्स्ट ये लीगल स्क्रूटिनी में आया 2007 में। एनिमल वेलफेयर बोर्ड जो है इंडिया का, उसने यहाँ पर, अ, ये कर दिया था, ये यहाँ पर जो एनिमल्स है उनको त्रास दिया जा रहा है, त्रास हो रहा है उनको, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पर काफ़ी लीगल चैलेंजेस जो है वो हुए और फिर यहाँ पर जो, अ, बैन जो है वो भी हमें देखने को मिला, जिसके बाद फिर जो स्टेट गवर्नमेंट है उन्होंने वहाँ पर उसको शुरू भी कर दिया। तो इस तरीके से काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट जो है वो हमें कंटिन्यूसली देखने को मिल रहे थे। 2018 में अगर हम देखते हैं सुप्रीम कोर्ट ने रेफर किया जलीकट्टू केस को कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को, जहां पर अभी भी पेंडिंग है। मेन क्वेश्चन जो है जो टू बी रिजॉल्व ये है कि जलीकट्टू ट्रेडिशन जो है क्या वो प्रोटेक्टेड है एज अ कल्चरल राइट, क्योंकि अगर कल्चरल राइट है तो फिर उसमें वो फंडामेंटल राइट हो जाता है, है ना, लोगों का फंडामेंटल राइट हो जाता है। आर्टिकल 21, 29(1 जो है मैंडेट करता है any section of the citizen residing in the territory of India, जो भी इंसान हो वो अगर इंडिया के टेरिटरी में रिसाइड कर रहा है या फिर पार्ट है जिसकी कोई डिस्टिंक्ट लैंग्वेज है, स्क्रिप्ट है या कल्चर है, तो उनको कंजर्व करने का अधिकार है। तो अब ये अगर कल्चर में आ जाता है तो ये फंडामेंटल राइट में आ जाएगा। फंडामेंटल राइट अगर हो जाता है तो भाई साहब ये कुछ कोई नहीं कर सकता है, ठीक है। और ऐसा पाया भी गया है कि यहाँ पर कोई इतना एक्चुअल में कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। मतलब अगर कोई ऐसे बोले कि नहीं ये एनिमल जो है उसका हनन हो रहा है, एनिमल को त्रास दिया जा रहा है, तो ऐसे कोई त्रास नहीं है, ऐसा भी यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। तो इसलिए जब यहाँ पर बैन करने की बात की जा रही थी तो क्रिटिसिज्म ज़्यादा हो रहा था, क्योंकि जिनका जो कल्चर है इतने सालों से जो कल्चर चलता आ रहा है और कई साल का कल्चर है, तो अगर वहाँ पर, अ, कोई जान का कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ पर दोनों अपने अपने कंसेंट से आ रहे हैं, तो यहाँ पर अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो फिर वो कंटिन्यू रहना चाहिए। ऐसे कुछ हमें, अ, जो, अ, ओपिनियंस है, आर्ग्यूमेंट्स है, वो देखने को मिल रहे थे। तो बेसिकली हमें ये सारी चीज़ें जो है वो पता रहना चाहिए। आपको ओपिनियन रिलेटेड भी, एनालिसिस रिलेटेड भी क्वेश्चन जो है मेंस में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हौबारा जो है, अ, ये यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब देखिए क्या है, हमने लास्ट लेक्चर में भी इसके बारे में देखा था अगर आपको याद होगा। तो यूएई रॉयल फैमिली जो है वो अराइव हुई है बलूचिस्तान में रिसेंटली। जो इंटरनेशनली प्रोटेक्टेड और वल्नरेबल हौबारा है, बस्टर्ड है, उसका हंटिंग करने के लिए। मतलब पाकिस्तान जो है वो खुद इनवाइट करता है यूएई, आओ भाई साहब हम यहाँ पर हंटिंग करो, है ना, रेयर बर्ड है, हंटिंग करो, मज़ा आ जाएगा, हाँ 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 प्राइवेट हंटिंग करेंगे, है ना। तो यहाँ पर हौबारा बस्टर्ड जो है वो क्या है, ये अगर आप देखोगे तो आगे यहाँ पर हम देखने वाले हैं उसके बारे में। तो बेसिकली अगर आप देखोगे तो क्वेश्चन ये निकल कर आता है कि यहाँ पर हौबारा जो है पाकिस्तान में हंटिंग क्यों की जाती है, क्योंकि पाकिस्तान में हमें देखने को मिलता है इसलिए वहाँ पर हंटिंग होती है, और वहाँ पर मीडिया कवरेज जो है वो भी परमिटेड नहीं होता है। पाकिस्तान अलाउ क्यों करता है अरब जो बड़े-बड़े लोग हैं उनको, तो 4 डेकेड से ये प्रथा चलती आ रही है। पाकिस्तान फॉरेन मिनिस्टर जो है वो ईयरली इनविटेशन जो है वो देते हैं वेल्दी एंड पावरफुल अरब्स को कि आप आइए यहाँ पर जो हौबारा है उसका हंटिंग कीजिए, हम यहाँ पर मज़े करेंगे, ऐसी वैसी चीज़ें हमें देखने को मिलती है। पाकिस्तान में भी सुप्रीम कोर्ट जो है उन्होंने बैन लगाया था हंटिंग पर हौबारा बस्टर्ड के 2015 में, ठीक है। इस बैन को चैलेंज किया कि गवर्नमेंट ने आर्ग्यू किया कि वेल्दी अरब जो है वो प्रॉस्पेरिटी लेकर आते हैं अंडर डेवलप्ड एरियाज में, क्योंकि पाकिस्तान में अगर आप देखो काफ़ी अंडर डेवलप्ड एरियाज है। तो ये जो अंडर डेवलप्ड एरियाज है वहाँ पर जब ये बड़े-बड़े अमीर जो यूएई के लोग हैं वो आते हैं तो फिर वहाँ पर वो काफ़ी बरकत लेकर आते हैं। बैन जो है हंटिंग पर वो लिफ्ट कर दिया गया था 2016 में, ठीक है।
अब यहाँ पर अगर हम हाउबारा के बारे में देखते हैं तो ये टेरेस्ट्रियल बर्ड है, ठीक है, और इसमें दो डिस्टिंक्ट स्पीशीज हमें हाउबारा बस्टर्ड के देखने को मिलते हैं, इंटरनेशनल यूनियन IUCN की ने रिकॉग्नाइज किए हुए, नॉर्थ अफ्रीका और एशिया। यहाँ पर हैबिटेट जो है एशिया हाउबारा का, तो पॉपुलेशन जो है हमें Asia, across Central Asia, Middle East, ये सब हमें देखने को मिलता है। और उसी के साथ साथ डिक्लाइन के रीज़न क्या है, पोचिंग है, अनरेगुलेटेड हंटिंग है, है ना। तो ये कुछ रीजंस हमें देखने को मिलते हैं। अब आपको कमेंट सेक्शन में करना क्या है, कमेंट सेक्शन में जो इसका IUCN status है उसके रिगार्डिंग आपको बताना है, क्योंकि हमने ऑलरेडी देखा हुआ है, इसलिए आप IUCN status बताइए। वल्नरेबल है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, एंडेंजर्ड है, एक्सटिंक्ट है, क्या है बताइए। एक्सटिंक्ट तो हो नहीं सकता है क्योंकि इसकी पोचिंग जो है वो हंटिंग जो है वो हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर हर्ड इम्यूनिटी जो है उसके बारे में बात की जा रही है। अब देखिए, जैसा मैंने आपको कहा था हर्ड इम्यूनिटी के बारे में हमने कई बार डिस्कस किया हुआ है। क्या होता है हर्ड इम्यूनिटी, इम्यूनिटी क्या होती है? क्या होता है कि आपको अगर कोरोना वायरस हो जाता है, आपको कोरोना वायरस हो गया, ठीक है, आपको छोड़िए मेरे को कोरोना वायरस हो गया। अब मेरे को जब कोरोना वायरस हो गया है उसके बाद क्या हुआ है कि जब इन्फेक्ट हुआ हूँ मैं कोरोना वायरस से, तो मेरे शरीर में जो एंटीबॉडीज़ है वो बनना शुरू हो गए हैं। एंटीबॉडीज़ क्या है? एंटीबॉडीज़ ये मेरी पर्सनल आर्मी है। अब अगर हमारा देश है, हमारे देश पर अगर कोई आक्रमण करना चाह रहा है तो हमारी आर्मी क्या करेगी, हमारी आर्मी उसको मार भगाएगी। अब अगर कोई एक पर्टिकुलर कोई इंसान है वो आक्रमण कर रहा है और हमारे आर्मी ने उसको लातों लातों से लातों लातों से मार कर भगाया, अब हमारे आर्मी वाले को पता चल गया कि हाँ यार इसको लातों से मारे तो ये भाग जाता है, ठीक है। उसी तरीके से हमारे शरीर में जब कोई वायरस इन्फेक्ट करने की कोशिश करता है, हमारे शरीर हमारा हमारी पर्सनल आर्मी तैयार करती है, उसे हम कहते हैं एंटीबॉडीज। फिर वो एंटीबॉडीज जो वो लड़ती है उस वायरस से, फिर जब वायरस को निकाल देती है वो बाहर, तो मतलब हमारी एंटीबॉडी जीत गई है। अब एंटीबॉडी जो हमारे शरीर में रहती है, हमारी आर्मी जो है वो ऑलरेडी तैयार हो चुकी है। अब अगेन अगर वो वायरस इन्फेक्ट करने की कोशिश करे, उस एंटीबॉडी को पता है इसको कैसे मार भगाना है, इसलिए वो हमें इन्फेक्ट करने ही नहीं देगी। समझ रहे हो आप? तो ये होता है हमारी इम्यूनिटी, मतलब हमारी इम्यूनिटी जो है वो आ गई है। अब वैक्सीन जब हम देते हैं, वैक्सीन जब हम लेते हैं, तो मतलब हम क्या कर रहे हैं बेसिकली ये एंटीबॉडीज़ को ही तन बना रहे हैं। तो इसलिए मोस्ट ऑफ द वैक्सीन में क्या होता है, ये जो वायरस है, वायरस का ही डेडली वर्जन दिया जाता है। डेडली मतलब <laughs> डेडली मतलब आ, आ, ये नहीं मारने वाला नहीं, मतलब डेड वाला वर्जन, ठीक है, जो यहाँ पर इन्फेक्ट नहीं कर पाएगा, हमारे शरीर में जाने के बाद भी इन्फेक्ट नहीं कर पाएगा। लेकिन वायरस आए बराबर, भले ही वो इन्फेक्ट नहीं कर रहा हो, लेकिन वायरस हमारे शरीर में आए बराबर एंटीबॉडीज जो है वो तो तैयार हो जाते हैं ना, है ना। फिर वो एंटीबॉडीज रहते हैं, फिर एक्चुअल में जो वायरस इन्फेक्ट करने वाला है वो इन्फेक्ट करने की कोशिश करे तो कर ही नहीं पाएगा, क्योंकि एंटीबॉडीज तैयार है। यही वैक्सीन का एक टाइप होता है। अब क्या होगा कि ये जो हमारी इम्यूनिटी है सिंगल इंसान को मिल गई, मुझे इम्यूनिटी मिल गई है। अब अगर यही इम्यूनिटी जो है पूरे इंडिया वालों को, अगर 60% ज़्यादा इंडिया वालों को हो गई है, ठीक है, रिकवर्ड हो गए हैं, तो मतलब हर्ड इम्यूनिटी हो गई है। हर्ड इम्यूनिटी जब हो जाती है मतलब वो ट्रांसमिट होना काफ़ी मुश्किल हो जाता है।
फर्ज कीजिए कि यहाँ पर जो ग्रे इसमें नज़र आ रहे हैं आपको लोग, ये ग्रे इसमें ये लोग जो है ये इन्फेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। ये लोग जो है ये इम्यून है, ये जो ग-, ब्लू इसमें है ये इम्यून है, मतलब ये रिकवर्ड हो चुके हैं, और ये इन्फेक्टेड इंसान है। तो अब यहाँ पर मुझे बताइए कि ये जो इन्फेक्टेड इंसान है ये इतने सारे लोगों के कांटेक्ट में आकर उनको भी यहाँ पर इन-, इन्फेक्ट कर सकता है, है ना। तो इतने सारे लोग जो अब सभी इन्फेक्ट हो गए। लेकिन फ़र्ज़ कीजिए कि अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो इम्यून है, है ना, इतने सारे जो ब्लू इसमें नज़र आ रहे हैं सभी लोग इम्यून है, है ना। तो ये जो इन्फेक्टेड इंसान है सिर्फ एक दो को इन्फेक्ट कर सकता है, सिर्फ एक आध दो को इन्फेक्ट कर सकता है, क्योंकि बाकी ऑलरेडी तो इम्यून है। तो यही होती है हर्ड इम्यूनिटी। हर्ड इम्यूनिटी मतलब क्या है, इतने लोग इम्यून हो चुके हैं तो अब इन्फेक्ट होने की जो तादाद है वो कब कम हो जाती है। तो ये चीज़ हमें हर्ड इम्यूनिटी के रूप में देखने को मिलती है। बस आपको इतना पता रहना चाहिए। यहाँ पर बेसिकली आर्टिकल के थ्रू यही बताया गया है कि इंडिया जो है वो जल्दी ही हर्ड इम्यूनिटी की तरफ पहुंच रहा है, बाकी आपको कुछ ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आ रहा है fast fading promise growth with trust. अब देखिए लव जिहाद जो उसके बारे में आर्टिकल बात कर रहा है, तो हमें थोड़े पॉइंट जो है लव जिहाद के बारे में बोलिए, या फिर जो, अ, ऐसा आपको बोला जा सकता है कि राइट टू मैरी ये हमारा फंडामेंटल राइट है क्या नहीं है। तो ऐसे क्वेश्चंस कभी-कभार आपको आ सकते हैं, तो आपको थोड़ी बहुत तैयारी उसके बारे में रखनी है। अब लॉ अगर हम देखते हैं लव जिहाद को स्टॉप करने के लिए, तो ये हमें कई राज्यों में देखने को मिल रहे हैं, है ना। और अगर आप लव जिहाद देखोगे, अगर आप शादी किसको करना है तो ये हमारा प्राइवेसी हो गई कि हमें किसके साथ करना है। इलाहाबाद हाई कोर्ट का भी अगर आप देखोगे तो 30 दिन पहले अगर आपको इंटर रिलीजियस मैरिज करना है तो 30 दिन पहले नोटिफाई करना पड़ता था, वो भी यहाँ पर खारिज कर रहे हैं। ऐसी चीज़ें हमें देखने को मिल रही है। अब फोर्सफुल कन्वर्जन अगर हो रहा है तो ये तो प्रॉब्लम है, है ना। अब फोर्सफुल कन्वर्जन अगर नहीं हो रहा है लेकिन फिर भी यहाँ पर खुद के मर्जी से शादी हो रही है, तो उसको भी अगर लव जिहाद आप दे दोगे तो फिर यहाँ पर प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकते हैं, ऐसा बोला जा रहा है। जिहाद अगर हम देखते हैं डिक्शनरी के हिसाब से तो रिलीजियस वॉरफेयर या फिर वॉर जो यहाँ पर, अ, किया गया है डिफेंस ऑफ इस्लाम, इस्लाम को डिफेंड करने के लिए, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पर डेफिनेशन इसकी देखने को मिलती है। Some of the most respected Indians जो है, अ, जजेस बोलिए, लॉयर्स बोलिए, पॉलिटिशियंस बोलिए, इन्होंने यहाँ पर, अ, प्यार हुआ है उनको और प्यार में उन्होंने शादी भी की है। तो अगर हम यहाँ पर ऐसा कर देंगे तो जहाँ पर भी अगर एक्चुअल में दोनों के सह-, सहमति के साथ भी शादी हो रही है तो वहाँ पर भी प्रॉब्लम्स जो है वो क्रिएट हो सकते हैं, सैराट उनका हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। हाँ, फोर्स कन्वर्जन को रोकना ये यहाँ पर रेगुलेट किया जाना चाहिए, लेकिन अगर पूरे फ्रीडम को ही आप उसके ऊपर थोप दोगे तो फिर यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट हो सकते हैं। ऐसी चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो बेसिकली सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर ग्रेट जो उन्होंने चीज़ें बताई है फार्म लॉ के लिए कि फार्म लॉ जो है जो आपने लाया है तो इसको रोक दो भाई साहब, है ना, ये हमें यहाँ पर देखने को मिला है। तो इसके बजाय यहाँ पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के टाइम पे भी अगर करते थे तो ये बहुत चीज़ें अवॉइड हो सकती थी, वायलेंस अवॉइड हो सकती थी। यही सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को, आजकल सुप्रीम कोर्ट का बहुत ही ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है, नहीं क्या? तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल रही है। चलिए न्यूज़पेपर पर नज़र डालते हैं, अगर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, इंपॉर्टेंट न्यूज़ अगर हमें देखने को मिलती है तो उस पर भी हम नज़र डाल लेते हैं।
हम यहाँ पर फर्स्ट फ्रंट, फ्रंट पेज पर, तो फ्रंट पेज पर अगर हम देखते हैं तो एक भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ नहीं है।
समझ रहे हो, एक भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है हमारे पास। तो यहाँ पर आप देखोगे तो फार्मर का वही चल रहा है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो व्हाट्सएप चैट जो है वो अर्नब और एक्स बार चीफ के बीच में देखने को मिल रही है, ठीक है। जो रामनाथ कोविंद साहब है 5 लाख रुपए, अ, यहाँ पर डोनेट किए हैं। तो इस तरह की चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। बाकी कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं एग्जाम पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए तो। अ, यहाँ पर जो कॉमेडियन है स्टेज इन जेल, यहाँ पर फिर से जेल में ही है, ऐसा हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। और सेकेंड पेज अगर हम देखते हैं तो उस पर भी कुछ खास नहीं है। थर्ड पेज सिटी वाली न्यूज़ अगर हम देखते हैं, हेल्थ केयर वर्कर जो है उनको फर्स्ट डोज यहाँ पर मिलने वाला है। हेल्थ केयर वर्कर जो है वो यहाँ पर एनरोल, अपना नाम एनरोल करने के लिए काफ़ी हरी कर रहे हैं। तो इस तरीके से हमें पूरा इसका देखने को मिल रहा है। और अर्नब गोस्वामी जो है उसके बारे में ही सारी चीज़ें चल रही है। अब यहाँ पे अगर हम नेक्स्ट चीज़ पर आते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि डेप्थ रिडन बिजनेसमैन जो है वो उसने अपनी किडनैपिंग फेक कर दी और खुद नागपुर में छुप गया। तो <laughs> कमाल ये है कि मैं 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 अरे मैं किडनैप हो गया करके, मैं किडनैप हो गया, मैं किडनैप हो गया, नागपुर में छुपा हुआ था। तो ऐसे सिनारियो में अब आप अगर बताओ मुझे, आप अगर एक आईएएस ऑफिसर हो, ठीक है, और आपको पता है, क्योंकि क्या होता है जब बहुत बड़ा कोई बिजनेसमैन है, अगर वो कहीं, अ, छुपने की कोशिश कर रहा है तो वो आपको पता होगा, है ना, क्योंकि बहुत सारे पॉलिटिशियंस भी इन्वॉल्व होते हैं। अब देखिए उसने अगर कोई क्राइम किया है, ठीक है, उसने अगर कोई क्राइम किया है, बहुत बड़ा बिजनेसमैन है जिसके बहुत अच्छे पॉलिटिकल कॉन्टैक्ट्स है, उसने अगर कोई क्राइम किया है, उसके बाद अगर वो छुपने की कोशिश कर रहा है, लेकिन कानून के तहत आपको उसको पकड़ना है, कानून के तहत वो जेल की सलाखों के पीछे होना चाहिए, लेकिन उसके ऊपर हाथ है बहुत सारे लोगों का, तो फिर अब आप कैसे उसको टैकल करोगे, उस सिचुएशन को कैसे टैकल करोगे? तो ये चीज़ यहाँ से हमें देखने को मिलती है। बाकी अगर आप देखोगे तो कुछ, अ, खास न्यूज़ जो है हमें देखने को नहीं मिल रही है। महाराष्ट्र में वही अब वैक्सीन वैक्सीन जो है उसी का चलेगा, प्रचार जो है वो भी हमें देखने को मिलेगा। बाकी अगर हम देखते हैं, अ, नेक्स्ट सिक्स्थ वाला, तो उसमें भी कुछ, अ, न्यूज़ जो है हमें देखने को नहीं मिल रही है। गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स में अगर हम देखते हैं उसमें भी राहुल जो है वो जल्लीकट्टू के वहाँ पे गए हैं, है ना। बाकी यहाँ पर केरला बजट जो है वो हमें यहाँ पर पेंशन हाइक ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। इंडिया का जब बजट आएगा उसमें इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी एक्सप्रेस इसमें भी देखते हैं तो वहाँ पर भी कुछ खास न्यूज़ जो है हमें देखने को नहीं मिली है, ठीक है। और, अ, फिर उसके बाद अगर हम देखते हैं यहाँ पर एक्सप्लेन सेक्शन तो हमने देखा हुआ है, एडिटोरियल आइडियाज पेज भी देखा है। फिर एक्सप्रेस नेटवर्क में अगर हम देखते हैं, मतलब ट्वेल्थ पेज जो है उसमें भी कुछ ऐसी न्यूज़ नहीं है जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जहाँ पर कंस्ट्रक्शन जो है न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग का वो शुरू हो गया है और न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग कैसी रहेगी वो सब, और यहाँ पर सीबीआई जो है उसके बारे में बात हो रही है। सीबीआई जैसा हमने देखा हुआ है कि सीबीआई यहाँ पर क्या हुआ है, says four of its official fifty lakh in bribe, है ना। मतलब क्या हो रहा है यहाँ पर, करप्शन जो है वो देखने को मिल रहा है। मतलब यहाँ पर आप देखोगे तो इंडिपेंडेंस ऑफ सीबीआई है ना, वो भी यहाँ पर आ रहा है जो हमने उस दिन देखा था, कल की लेक्चर में देखा था। इलेक्शन कमीशन जो है यहाँ पर honest state poll officials from victimization, यहाँ पर इलेक्शन कमीशन तो वही फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना चाहिए, उसके रिगार्डिंग हमें यहाँ पर चीज़ें देखने को मिलती है। बाकी अगर हम देखते हैं नेक्स्ट वर्ल्ड पेज पर, तो वर्ल्ड में वही है आ, कि आ, मतलब रशिया जो है वो यहाँ पर exit from open skies treaty, यहाँ पर तो ओपन स्काईज ट्रीटी जो है ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाती है। मतलब अगर देखोगे तो यहाँ पर क्या है, जो मेंबर कंट्रीज है वो यहाँ पर ऊपर से, उनके ऊपर से फ्लाइट जो है वो आना जाना कर सकती है, तो ये हमें देखने को मिलता है, है ना। ओपन फ्लाइट ट्रीटी काफ़ी न्यूज़ में थी, यूएसए जो है वो आने की वजह से। फिर उसके बाद अगर हम दूसरी न्यूज़ देखते हैं तो बाकी कुछ खास न्यूज़ जो है इसमें देखने को नहीं मिल रही है। और यहाँ पर इंडोनेशिया जो है, इंडोनेशिया क्वेक यहाँ पर किल्स एटलीस्ट 42। तो अब यहाँ पर क्या हो जाता है कि जो इंडोनेशिया आर्किपेलागो है वहाँ पे इतने सारे अर्थक्वेक हमें देखने को क्यों मिलते हैं, ऐसा आपको मेंस में क्वेश्चन आ सकता है। जो हमने ऑलरेडी जो वॉल्केनो हमारा चैप्टर है, वॉल्केनो का वीडियो यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, वॉल्केनो आता कैसा है, उसमें हमने यही वाला क्वेश्चन जो है वो देखा हुआ है कि जो इंडोनेशिया आर्किपेलागो है वहाँ पर इतने सारे क्यों अर्थक्वेक आते हैं। तो ऐसा क्वेश्चन इस पे से बन सकता है क्योंकि वहाँ पर पैसिफिक रिंग ऑफ फेंस हमें देखने को मिलती है, पैसिफिक रिंग ऑफ फायर, और यही जो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है उसी से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो हमें इस बार के मेंस में भी देखने को मिला है, ठीक है। इकोनॉमी अगर हम देखते हैं तो उसमें भी यहाँ पर आईएमएफ जो है उसके बारे में बात हो रही है, तो आईएमएफ क्या है, किस तरीके से काम करता है, उसके रिगार्डिंग यहाँ पर आपको पता रहना चाहिए, है ना। बाकी कुछ खास ऐसी न्यूज़ जो है वो देखने को नहीं मिल रही है। और स्पोर्ट्स अगर हम देखते हैं तो वो भी कुछ नहीं है। तो इस तरीके से हमारा वीडियो, आज का वीडियो, आज का न्यूज़पेपर हमें देखने को मिलता है। तो वीडियो अगर पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।